उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर जिले की सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था की बदहाली का आलम शायद पूरे उत्तर प्रदेश में पहले नंबर पर होगा। यहाँ की बदहाली का आलम यह है कि जिला अस्पताल में एंटी रैबीज वैक्सीन खत्म हो चुकी है। यही नहीं, पूरे जिले का यही आलम है। जिले के कुल 14 ब्लॉकों में से सिर्फ एक ब्लॉक में यह वैक्सीन इंजेक्शन बचे हैं, जिससे पूरा जिला चल रहा है। विभाग के अधिकारियों की बेशर्मी का आलम यह है कि उन्होंने जिला अस्पताल से लेकर PHC CHC तक जगह जगह वैक्सीन न होने के पोस्टर लगा रखे हैं। सैकड़ों की तादाद में रोज जिला अस्पताल में लोगों का तांता लगा रहता है, मगर मायूसी उनको वापस ले जाती है। वहीं जिले के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर वेद प्रकाश का कहना है कि लोगों को दिक्कत हो रही है, सरकार को लिखा जा चुका है। प्रदेश में सिर्फ दो ही कंपनी वैक्सीन सप्लाई करती है। CRIME STORY के लिए उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर से धर्मबीर गुप्ता की रिपोर्ट।
इंजेक्शन करीब 10 रोज से नहीं है।
काहे का?
ये तो अब CMS साहब बताएंगे, वे लिख करके दे दिए, इसीलिए नहीं है।
नहीं, किन चीजों के इंजेक्शन नहीं है?
ARB नहीं है और सब सुई है, खुद तो ARB सुई नहीं है, करीब 10 रोज है।
सर यहाँ 10 दिन से नहीं है।
क्या कारण है?
सर वो जो है CMS बताएंगे और इधर बुक जाता है तो वहाँ जो है नील करके भेज देते हैं। नहीं, कारण कुछ नहीं, आया नहीं है जी सर। पब्लिक आती है और जो है यहाँ पूछ करके चली जाती है।
कांटे के इंजेक्शन अभी थोड़ा सा शॉर्टेज हुआ है, मंगाया गया है, वो एक आध दिन के अंदर वहाँ, चूँकि शॉर्टेज हो गया तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आई है, उसकी व्यवस्था कर।
किस कारणवश वो शॉर्टेज हुआ, कैसे?
सप्लाई वहीं ऊपर से आती है ना, रेट कॉन्ट्रैक्ट की मेडिसिन है, इसको अप्लाई किया, माने यहाँ से ऑर्डर दिया जाता है, तो जिन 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 फर्मों को का रेट कॉन्ट्रैक्ट है उनको ऑर्डर दिया जाता है, तो किसी कारण से ये अगर वहाँ से देरी से डिस्पोजल करेंगे तो उसकी वजह से हो जाता है। नहीं, चूक नहीं हुई है, चूक अब देखिए जो रेट कॉन्ट्रैक्ट की मेडिसिन है वो उनके कॉन्ट्रैक्ट में ही होता है कि जो आदेश होता है 45 दिन के अंदर उनको सप्लाई करनी। हालांकि हमारे आदेश और मुख्य चिकित्सा अधीक्षक के स्तर से भी जो भेजे गए आदेश थे वो पहले ही भेजे जा चुके हैं, ऐसा नहीं कि वो देर से भेजे गए हैं। लेकिन चूंकि पूरे प्रदेश की डिमांड के लिए दो ही अथराइज्ड फर्में हैं जिनको सप्लाई करना होता है, अगर पूरे प्रदेश की एक साथ डिमांड हो जाती है तो उस कंडीशन में कभी कभी देरी हो सकती है। नहीं, मरीजों को अगर मरीज को एक जगह से दूसरी जगह इस कार्य के लिए जाना पड़ा तो निश्चित तौर पे इसको मानने में हमें कोई गुरेज नहीं है कि वो परेशानी उठानी पड़ी है, लेकिन भविष्य में मेरा प्रयास यही रहेगा कि इस तरह की परेशानियां ना रहें।